हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। जैसे कि आपको टॉपिक से समझ में आ गया होगा कि आज हम जानेंगे कि क्या हम 0.5% से 1% डेली 0 DTE पे निकाल सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है। अगर आप देखेंगे प्रीमियम तो इतने अवेलेबल है कि निकाले तो 5% पे जा सकते हैं, पर हम उसका ही वन बाय टेंथ अचीव करना चाहते हैं। बस इतना आ जाए आप ट्रेडिंग बंद कर दो। अब जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं उसे बहुत ध्यान से सुनिएगा, नोट डाउन कीजिएगा। सबसे पहली चीज तो ये देखिए कि मार्केट आपका 9:15 से लगा करके 9:20 तक में कर क्या रहा है, मतलब कहाँ ओपन हो रहा है, क्या उसकी कंडीशन है। ठीक है, इतना जब आप क्लियर कर लें तो आपको जाकर के ये देखना है कि आप कौन से ऑप्शन को शॉर्ट कर रहे हैं। एग्जांपल के तौर पे अगर अपन बात कर लेते हैं कि एक्सपायरी बैंक निफ्टी की है, आपको 0 DTE ट्रेड करना है, ये मजबूरी है तभी निकलेगा, नहीं तो बहुत मुश्किल है। मैं आपको बता देता हूँ बहुत मुश्किल है। तो आपने जो कॉल साइड जाना है वो जाना है अपने को चालीस रुपए तीस रुपए जहां मिल रहे हैं। अभी जो पुट साइड जाना है आप जाके देखिए चालीस रुपए तीस रुपए जहां मिल रहे हैं। यहाँ पे बस एक कैच है जो आप लोगों नहीं जानते, मार्केट में आपका डायरेक्शन तो हमेशा ही होता है, या फिर हमारा व्यू तो जरूर होता ही होता है कि अब यहां से मार्केट ऊपर की तरफ चलेगा, अब यहां से मार्केट नीचे की तरफ चलेगा, इतना ऊपर या इतना नीचे जा सकता है। अगर आदमी जो चीज नहीं पकड़ सकता है वो मैं आपको बता दूं कि मार्केट क्या यहां से साइडवेज होगा। मुझे लगता है कि अगले दो घंटे मार्केट साइडवेज होगा। ऐसा आपने कभी भी किसी से नहीं सुना होगा कि अब वो आदमी बोल रहा है कि अब अगले दो घंटे मार्केट साइडवेज होगा। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। मार्केट को साइडवेज बताना बहुत ज्यादा मुश्किल है कि मार्केट कब तक साइडवेज होगा नहीं बता सकते, पर मार्केट कहां जा रहा है ये बता सकते हैं। बस हमें ध्यान रखना है कि मार्केट कहां जा रहा है। मुझे कुछ स्पेसिफिक लेवल डिसाइड करने हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बैंक निफ्टी खोली है पचास हजार के आसपास और मैं यही चालीस तीस चालीस तीस रुपए का ऑप्शन शॉर्ट कर रहा हूं। अब आप सबसे पहले बोलेंगे कि इसमें बनेगा ही क्या, ये तो चिंदी चोरी है। तो ध्यान से देखिए, मैं आपको पहले कैलकुलेशन दे देता हूं। चालीस पुट का पूरा मिल गया, चालीस कॉल का पूरा मिल गया, अस्सी रुपए मिल गया, अस्सी इंटू पंद्रह कर लीजिए, बारह सौ रुपए के आसपास आपका पैसा बन जाएगा। ये हो जाता है एक परसेंट, क्योंकि इससे कम लगना है, इससे कम लगना है। मैं आपको बता देता हूं, जब आप हेज लेके काम करोगे आप क्या करोगे, एक्सपायरी है, दो दो रुपए की हेज, एक एक रुपए की हेज ले लोगे। परसेंटेज वाइज में मैं आपको बोल रहा हूँ बारह सौ रुपए नहीं आए, हजार आ गए। अब इसका जो मार्जिन पड़ना है वो मुश्किल से जाके पड़ना है साठ हजार पचपन हजार के आसपास का मार्जिन पड़ेगा जब आप हेज लेके इन दोनों को बेचोगे। कंडीशन क्या आई, हजार रुपए आ गए, साठ हजार रुपए लगा करके हजार रुपए आ गए। अपन बात कर रहे हैं कितना, एक परसेंट का। तो ये तो बीस बीस रुपए के प्रीमियम में भी अचीवेबल है। अगर आधा परसेंट चाहिए तो ये तो बीस बीस रुपए के प्रीमियम में भी अचीवेबल है। तो यहां तक तो टेंशन नहीं है, पैसा एक परसेंट से ज्यादा बन सकता है, ये मैं मना कर ही नहीं रहा हूं। मैनेज करना डिफिकल्ट है। मैनेज करना मतलब जब मार्केट ऊपर की तरफ फटेगा तो ये चालीस रुपए का ऑप्शन एक सौ साठ तक जाएगा, काटू किधर, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको मैनेज करना है। ये चीज अपन समझ लेंगे। अगर अपन ने सही तरीके से मैनेज कर लिया तो आप 0 DTE पे आधे परसेंट के आसपास का पैसा रोज बना सकते हो। आधा परसेंट जिनको भी कम लग रहा है, रोज की एक्सपायरी है, बीस दिन तक भी अगर आप देखिए महीने में से बीस दिन ही अगर मार्केट चल रहा है, छुट्टी बुट्टी ये वो सब पकड़ लें तो भी बीस दिन के हिसाब से आपका दस परसेंट महीने का रिटर्न वो दिखाता है। क्या दस परसेंट महीना इतना आसान है? मैं आप लोगों को बता देता हूँ, दस परसेंट महीना बनाना बहुत डिफिकल्ट है। ऐसे में अगर आपको कोई सी ऐसी Strategy मिल रही है जिस पर यह पॉसिबल है तो क्यों ना उसे ट्राई किया जाए। ट्राइंग उतनी कैपिटल से करी जाए जितने से वर्केबल हो। जैसे आपके पास अगर दो लाख रुपए हैं तो आप दो लाख रुपए से ही ट्राई करो। पहली चीज स्टॉप लॉस मस्ट है। तो क्या नियम आया पहला, एसएल इज मस्ट.
अब करूंगा क्या, ये देखिए मैंने यहाँ पे चालीस रुपए का ऑप्शन शॉर्ट किया, यहाँ पे भी चालीस रुपए का ऑप्शन शॉर्ट किया। स्टॉप लॉस इसमें डाला मैंने अस्सी रुपए का, इसमें भी डाला अस्सी रुपए का। अब आप पूछोगे डबल का स्टॉप लॉस दे रहे हो, एक बार स्टॉप लॉस हो गया तो प्लस भी नहीं आ सकता। स्टॉप लॉस देना नहीं है, मैं भी बता देता हूँ, ये इसलिए लगा रखा है ताकि कोई ऊंच नीच आगे पीछे उल्टा सीधा आड़ा तिरछा कुछ हुआ तो हम ऑटोमेटिक कट जाएं, मेरे को जरूरत ना पड़े खुद काटने की कि स्टॉप लॉस जंप हो गया है, बहुत ऊंचा कूद गया है, चार सौ चालीस का ऑप्शन चार सौ तक जंप मार दिया है। ऐसे केसेस होते हैं, कुछ नया है नहीं। इससे बचने के लिए चालीस का अस्सी का स्टॉप लॉस लगाए, और कुछ कारण नहीं है। यहाँ पर अगर आप पूछेंगे कि चालीस का अस्सी का स्टॉप लॉस आपने क्यों लगाया है, तो सिर्फ इसलिए लगाया है ताकि कुछ ऊंच नीच हो जाए और एक बार में बैंक निफ्टी बड़ा ऊपर या बड़ा नीचे मार दे, तो ऐसे केस में ये चालीस का अस्सी कट जाए, बस इसलिए हम अस्सी रुपए का स्टॉप लॉस लगा रहे हैं। वैसे तो क्या करना है, हमको हमेशा बायस रहना है कि मुझे लग रहा है तेजी होगी, मुझे लग रहा है मंदी होगी। अगर आपको लग रहा है कि तेजी होगी तो सुनिए, अब यहाँ पे आप कितने लॉट में काम कर रहे हैं ये मैटर कर जाएगा। अगर आप एक एक लॉट में काम कर रहे हैं तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, यही अगर आप दो लॉट से ज्यादा में काम करेंगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। अगर आप बायस हैं, आपका व्यू तेजी की ओर है, क्या है, तेजी की ओर है, आपको पता है आपको कॉल कम करनी पड़ेगी, ये मस्ट हो जाएगा। अब क्या करा अपन ने, चालीस चालीस रुपए के ऑप्शन बेचे, नौ बीस, नौ पच्चीस, नौ तीस, दस बजे के आसपास समझ में आने लगा अब तो मार्केट भाग रही है, चलना शुरू हो गई है। चालीस का पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ काटो, यही सॉल्यूशन है, बस यही सॉल्यूशन है। चालीस का पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, साठ तक पहुंचते पहुंचते तक आपको समझ में आ रहा है कि गड़बड़ हो गया है, आपने क्वांटिटी कम कर देनी है, पूरा काट लेना है। अब पूरा काट लेना है तो क्या करेंगे, सबसे पहली चीज आपने करना है यहाँ पे पूरे पांच लॉट अगर आपने ट्रेड कर रहे हैं तो पूरे पांच लॉट कट कर दिए, पूरे पांच लॉट कट कर दिए, ठीक है। प्राइस कहाँ पहुंची, साठ रुपए। आपने पूरे पांच लॉट कट किए और नीचे जाकर के, यानी कि और ऊपर में जाकर के, और ऊपर में जाकर के नीचे का प्रीमियम जो कि तीस रुपए के आसपास का चल रहा है उसे आपने सेल कर देना है। कितने लॉट, कितने लॉट वाली बात आ जाती है, क्योंकि हम बायस हैं, व्यू ऊपर की तरफ है, और अगर व्यू ऊपर की तरफ है तो ये तीस का भी साठ हो सकता है, हो सकता है। तो ऐसे में अब आप दो लॉट यहाँ पे शॉर्ट करोगे, पांच लॉट से आप पुट पे शॉर्ट हो, पर दो लॉट से आप कॉल पे शॉर्ट हो। तो ऐसे जब आप एग्रेसिव वे में जाकर के वर्किंग करोगे कि कब आप कॉल में स्विच कर रहे हो, कब आप पुट में स्विच कर रहे हो, देखिए समझने को लगेगा कि हाइपोथेटिकल है, पता ही नहीं चल पा रहा है मार्केट किधर जा रहा है, बस अपनी मर्जी से ही अपन कॉल को ऊपर कर देना, पुट को नीचे कर देना। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, समझने को डिफिकल्ट हो सकता है, एडवांस strategy है। आप सोच रहे हैं कि आपने तीन महीने पहले ऑप्शन ट्रेडिंग करना शुरू करी है और आप इससे प्रॉफिट कमा लेंगे, या आपको साल भर हो गया है, आपने कॉल पुट समझ में आ गई है, ऑप्शन की strategy समझ में आ गई है, तो आप इससे पैसा कमा लेंगे। तो ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ, थोड़ा सा मुश्किल होगा। अच्छा अच्छा करने वाला व्यक्ति भी इसमें गड़बड़ा सकता है। क्यों गड़बड़ा सकता है? क्योंकि अभी हाल के समय पे जो सिनेरियो चल रहा है वो ये चल रहा है कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी स्पाइक। आपने स्पाइक को मैनेज करना है। अगर आप सवेरे सवेरे नौ बीस, नौ तीस पे ट्रेड डाल रहे हो तो आप पहले आपको डायरेक्शनल होना जरूरी है, आपको ये पता होना चाहिए कि मार्केट कहाँ जा रहा है। जब तक आप ये अंदाजा नहीं लगाओगे कि मार्केट कहाँ जा रहा है, आप नहीं पैसा बना सकते। थोड़ी सी एडवांस strategy है, कौन इस्तेमाल करें, वो लोग इस्तेमाल करें जो इस वाले चैनल पर आए हैं और वो पिछले कम से कम साल भर से ज्यादा से ट्रेड कर रहे हैं। उनको ये पता है कि मैं तीन लॉट सी बेचता हूं और पांच लॉट पी बेचता हूं तो होता क्या है, इसका इंपैक्ट आता क्या है। क्या पांच लॉट पी और तीन लॉट सी, अभी मैं आप लोगों से एक सवाल पूछ रहा हूं, आप सुनिएगा।
क्या पांच लॉट पी और तीन lot C delta negative position बना सकते हैं? आप बताइए मुझे। अगर आपको इसका जवाब पता है आप वीडियो पॉज कीजिए और आप अपने आप से पूछिए, क्या पांच लॉट पी और तीन lot C delta negative position बना सकते हैं? वीडियो को प्ले कर दीजिएगा, आपको जवाब मिल रहा है। तो जी हाँ, बिल्कुल, ये जो है डेल्टा नेगेटिव पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि तीन लॉट सी जो आपने तीस रुपए की बेची थी वो सत्तर की हो गई है, आपने काटी नहीं है क्योंकि आपको पता नहीं है कि क्या करना है। और पांच लॉट की पी जो आपने शॉर्ट करी थी उसका क्या सिनेरियो बन गया कि वो पहुंच गई दस रुपए। अब ये पूरी पोजीशन आपकी डेल्टा नेगेटिव बनी हुई है। यहां से अगर मार्केट नीचे आएगा तो ही आपको प्रॉफिट आएगा, नहीं तो प्रॉफिट आने का ही नहीं है। और यही चीज मैं आप लोगों को समझा रहा था कि डेल्टा नेगेटिव पोजीशन तब भी हो सकती है जब आप सिर्फ तीन लॉट सी के साथ हो। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, ऐसे केस में हमें पी को ऊपर उठा के लाना पड़ेगा और एक पचास रुपए की पांच लॉट पी बेचनी पड़ेगी। अब आप देखोगे कि अब आप वापस एकदम करेक्ट पोजीशन में हो। अब इससे फर्क ही नहीं पड़ता कि आपने सी काटी है कि नहीं काटी है। अगर मार्केट नीचे की तरफ आएगा तो ये पांच लॉट पचास के कितने होंगे, पैंसठ होंगे, पर ये सत्तर का कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, क्योंकि थीटा डीके हो रहा है, हमें पता है दोनों ओटीएम है। अब दोनों ओटीएम है तो तेजी से नीचे जाएंगे। अब आप देखिए सत्तर का हुआ पैंतीस और पचास का हुआ पैंसठ, इधर बढ़ा पंद्रह पॉइंट, इधर गया पैंतीस पॉइंट। तो अब आप देखोगे कि लगभग लगभग यहाँ पे पैसों का मोमेंटम, पैसों का मोमेंटम मतलब जितना यहाँ पे आने का होगा उतना ही या उसके लगभग थोड़ा सा ज्यादा यहाँ पे जाने का बनेगा। तो ऐसी सिचुएशन में अपने को जाकर के मैनेज करना होता है। मैं आप लोगों को फिर से सजेस्ट करूंगा 0.5% या 1% डेली निकालना एक डिफिकल्ट टास्क होता है। अब इसको ईजी वे में अगर आपको अचीव करना है, ईजी वे में अचीव मतलब मुझे दोनों साइड नहीं बेचना है, मेरे को सिर्फ एक डायरेक्शन बायस रखना है, एक डायरेक्शन बायस और सिर्फ हजार दो हजार रुपए कमा के निकल जाना है। अगर मैं 1.5 लाख रुपए से ट्रेडिंग कर रहा हूं, अगर मैं 1 लाख रुपए से ट्रेडिंग कर रहा हूं, अब मैं क्या करूं, क्या कोई ऐसी मेथड है? तो ठीक है, उसके लिए भी मैं आपको एक सॉल्यूशन देता हूं। अभी तक जो मैंने आपसे डिस्कस किया था ये प्योर नॉन डायरेक्शनल था, जिसमें हम बाद में बायस बना के आ रहे थे। पर जब आप ऑलरेडी बायस हैं, ऑलरेडी बायस मतलब आपको पता ही है कि तेजी ही होगी, तो क्यों कॉल ऑप्शन बेचना है। तो ऐसे केस में फिर आप ट्रेडिशनल वे पे आ जाते हैं। आप क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ पुट ऑप्शन शॉर्ट करते हैं ओटीएम, और उसको स्टॉप लॉस के साथ में वेट करते हैं, अगर या तो स्टॉप लॉस होगा या टारगेट होगा। तो अगर आप इस वाले केस से ट्रेडिंग करने जाते हैं तो भी वन परसेंट का इजीली पॉसिबल है, उससे ज्यादा पॉसिबल है, क्योंकि अब यहाँ पे डायरेक्शनल है, डायरेक्शनल में तो और भी ज्यादा पैसा पॉसिबल है। पर आप देखोगे कि एट द एंड जब आप मंथ के रिटर्न में आओगे और आप डेली के हिसाब से हिसाब लगाओगे तो आप देखोगे कि आपने 0.5% के आसपास का पैसा कमाया होगा। तो यही थी वो चीज जो मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था। आप डेली का सोचोगे कि 0.5% कमाएंगे इस वाले टेक्निक से, ना, नहीं पॉसिबल है, ये फिर डिफिकल्ट हो जाता है। और एक और चीज बताता हूँ, ये वाली चीज के लिए आप सोच रहे हैं कि मैनुअल ट्रेडिंग हो रही है, ये मैनुअल नहीं जा रहा है, ये एल्गो जा रहा है। ये चीज का भी आपको ध्यान रखना है। अगर आप सोच रहे हैं कि ये मैनुअल जा रहा है या ये मैनुअल ट्रेडिंग हो रही है और मैं ऐसे कॉल ऊपर कॉल नीचे कर दे रहा हूं, नहीं, ये एल्गो जा रहा है, एल्गो कोडेड एल्गो है। उसको ये समझा रखा है कि जब इतना बड़ा मोमेंटम ऐसे ऊपर की तरफ आता है तो वो कॉल को ऐसे स्विच करता है। परसेंटेज वाइज में ये मोमेंटम आएगा बैंक निफ्टी पर, जो कि बैक टेस्ट है कि पिछले बीस दिन के अंदर में ऐसा मोमेंटम आएगा तो वो इतना ऊपर कूदेगा। अगर पिछले पचास दिन के हिसाब से ऐसा सिनेरियो बना होगा तो वो इतना ऊपर कॉल ऑप्शन को लेके जाएगा। पांच लॉट को कब वो तीन करेगा, कब वो दो करेगा, वो सारी चीजें एक एक करके कोडिंग होती है। अब इसके अलावा क्या इसे मैनुअल करना पॉसिबल है? जी हाँ, बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि जिसने एल्गो बनाई उसने कभी ना कभी तो ये वाली ट्रेड करी ही होगी कि क्या टेक्निक से मेरे को कॉल ऑप्शन को ऊंचा करना है, क्या टेक्निक से मेरे को पुट ऑप्शन को नीचे करना है। तो ऐसे सिनेरियो का इस्तेमाल करके जो है आप 0.5% परसेंट से वन परसेंट के आसपास का रिटर्न बना सकते हैं। इसको प्रैक्टिस करने का क्या सोल्यूशन है, इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस करें। मैं बता सकता हूँ, इसको आपको खुद करना चाहिए कि जब तक आप खुद नहीं करोगे तब तक आप इस मार्केट के महत्व को समझ भी नहीं पाओगे, आप स्विच करने को नहीं समझ पाओगे, ऊपर नीचे करने को नहीं समझ पाओगे। जिसने भी डेल्टा न्यूट्रल एक बार ट्रेड कर लिया और प्रॉपर तरीके से उसे मैनेज कर लिया तो आप देखोगे कि उसको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ मार्केट कहीं पे भी जाए मैं ट्रेड तो जरूर मैनेज कर ही सकता हूँ। इंट्राडे का बस उसे मोमेंटम मैनेज करना है। कंडीशन क्या है? कंडीशन बहुत ही ज्यादा सिंपल है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, सिर्फ एक कंडीशन है बस। आपने रखने हैंगे वन लेख और एक लॉट से ट्रेड करना है और बस कॉल ऊपर कॉल ऊपर कॉल ऊपर, अगर मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है या फिर मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है तो सिर्फ पुट नीचे स्विच करते जाना है और कॉल को भी नीचे स्विच करते जाना है। आप देखोगे कि एट द डे एंड क्या होता है, एक चीज का ध्यान रखना बस, जिस भी पॉइंट ऑफ टाइम पे एक लॉट से आपको पंद्रह सौ रुपए का नुकसान हो जाए पूरा ट्रेड काट देना, ये डे एंड तक नहीं जाता है। यही चीज मैं बताने वाला था, इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है। एक लॉट पे अगर पंद्रह सौ रुपए का नुकसान आ गया मतलब आपको बिल्कुल एक ही चीज बोलनी कि अब ये सफिशिएंट हो गया है, इससे ज्यादा का लॉस मुझे नहीं लेना था। अगर एक बार पंद्रह सौ रुपए का लॉस आ गया ट्रेडिंग बंद, बस इससे ज्यादा ट्रेड करना ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि अगर हम एक ही दिन में उलझेंगे और उस दिन मार्केट खूब बड़ी ट्रेंडिंग निकलती चली गई तो आप बस कॉल ऊंचे करते ही रह जाओगे और आपके स्टॉप लॉस हिट होते ही चले जाएंगे, या मार्केट खूब नीचे जाती चली गई तो आपके पुट ऑप्शन के स्टॉप लॉस होते ही चले जाएंगे। इसलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि कभी भी ऐसी गलती ना करें, जब भी आप जीरो DTE ट्रेड करने जाएं एक स्पेसिफिक डे स्टॉप लॉस, कोई फर्क नहीं पड़ता कॉल में हुआ पुट में हुआ किधर भी हुआ, एक डे स्टॉप लॉस जरूर रख के ट्रेड करें। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो समझ में आई होगी। थोड़ा डीप कॉन्सेप्ट था, बिगिनर्स के लिए डिफिकल्ट हो सकता है, पर मेरा मानना है कि यही नॉलेज जरूरी है। अगर आप मार्केट में उतर रहे हैं तो इस हिसाब का नॉलेज आना जरूरी है। तो वीडियो को देखते जाएं, जब आप इसको कंटिन्यूसली देखते चले जाएंगे आपको चीजें समझ में आती चली जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।